ओम सिरी गनी सायनम दोस्तो एस्ट्रो समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत हैं दोस्तो आज एकी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 27 सितंबर बुद्धुवार के रासी फलक के बारे में कीह दिन मित्वन रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला है किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिस और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्वापूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तों आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोग इस रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंश सकें चली दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा मिथुन नासी वालों के लिए बुद्धवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला है दोस्तों आज प्रकरती आपका भरपूर साथ दे रही है कोई लाबदायक और महत्पपूर सवाचार मिलने से आप स्वैम को आत्मबल और भावनात्मक रूप से बहुत अधिक सशक्त महसूस करेंगे रुके उए काम को पूरा करने के लिए आप पूरी महनत लगा दो आज का दिन आपके लिए बहुती लाबदायक दिन शाबित होने वाला है आज कोई महत्पूर समाचार आपको अवश्य मिलेगा आर्थिक समस्य हल होंगी रुके उए किसी जमीन जायजाद सम्मंदित कारों में आपको सफलता मिलने के आज योग बन रहे हैं किसी पुराने मित्र से मुलाकात होने से मन बहुती प्रसन रहेगा आज सुक्षिवदाओं जैसी चीजों को खरीदारी में समय व्यतित होगा अपनी प्रतिबाँ और चमताओं को समझे इससे आपके व्यतित में और अधिक निखार आ जाएगा तथा समाज में आपकी छवी भी निखरेगी आज का दिन व्यस्तता पूर्ण रहेगा काम का बहुत अधिक बोज रहेगा परंतु सफलता मिलने से ठकान हावी नहीं होगी और उत्सा आपका बना हुआ रहेगा घर में महमानों के आगमन से मौज मस्ती में भी समय व्यतित होगा अपनी योजनाओं को सफल बनाने का आज का दिन बहुती उत्तम है काफी लंबे समय से चली आ रही किसी परिशानी से आज आपको मुक्ती मिलेगी जिससे आप आज खुद को तनाव मुक्त महसूस करेंगे और आर्थिक मामलों में भी ठोस और महत्वपूर्ण निर्णे लाबदायक साबित होंगे दोस्तो समय की चाल आपके पक्ष में हैं इसका आप आज भरपूर उप्योग करें आपकी भैतर कार्य प्रणाली की वज़े से आप लोगों के शमक्ष प्रशंसा का पात्र रहेंगे परंतु कोई भी काम अत्वा योजना की पहले रूप रे का अवश्य बना लें आपके लिए बहुत यच्छ रहेगा दोस्तो अनेक प्रिकार की सफलता हैं आज आपको अवश्य प्राप्त होने वाली हैं दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगटिव हो सकता है दोस्तो अपने क्रोध वे जल्दवादी जैसे स्ववबाव पर आप नियंतन रखें किसी संबंदी या पडोसी के साथ वाद विवाद जैसी इस्तिति उत्पन हो सकती हैं बहतर होगा कि अपने काम पर आप ध्यान दें दूसरों की फिजूल बातों को नजर अंदाज करें मन में कुछ अनहोनी होनी जैसी आसंका होने का आज भे रहेगा अपने श्वयबाव पर नियंतन रखें क्योंकि कभी कभी आपके क्रोध पूर्ण वानी दूसरों को आहत कर देती है साथी संबंदों में भी कटूता आ सकती है दोस्तों आयके संसादनों में कमी रहेगी परंतु खर्चे वर करार रहेंगे इसलिए अपने बजट के अनुशारी खर्च करें कुछ ऐस्वस्तता महसूस करेंगे लेकिन आपका कॉन्फिडेंस आपको एक्टिव बनाकर रखना होगा दोस्तों साथी साथ दूसरों की वज़े से किसी प्रकार की धन हानी भी हो सकती है चचेरे भाई भेनों से अपने संबंदों को खराब ना होने दें इससे अकारण ही तनाव उत्पन हो सकता है कुछ प्रतिदूंदी जलन की भावना के कारण आपके लिए कुछ नकार अत्मक वातावरन उत्पन कर सकते हैं और किसी बात को लेकर कहा सुनी भी हो सकती है परन्तु जरासी सावधानी आपको परेसानियों से मुक्त रखेगी घर के बड़े बुजर्गों की अवहेलना बिलकुल ना करें कभी कभी लापरवाही और आलस की वज़े से आपके बंतिक कारों में रुकावट आ सकती है साथ ही अपने विचारों में भी लचीलापन रखें आपके लिए अच्छा रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ के शिरेनी वाली है दोस्तो विवाहित जीवन में समान जश रहेगा मनोरंजन संबंदी कारों में समय व्यतित होने से परिवार में हास परिहास वे खुसी का माहुल रहेगा परिवारिक वातावरन आज सुखद बना हुआ रहेगा प्रेम संबंदों में भी प्रगड ताएगी रोमांटिक माहुल रहेगा निकट संबंदियों के यहां डिनर पर जाने का भी प्रोग्राम आप बना सकते हैं काफी समय बाद घर से निकलना वे लोगों से मिलना जुलना खुसी और इस्फूर्ती प्रदान करेगा परिवारिक वातावरन खुसनुमा रहेगा घर के सभी सदसें एक दूसरे के साथ समय व्यतित करेंगे बाहरी संबंदों से सावधान रहें इनसे मानहानी होनी की भी संभाव ना है परिवार के व्यक्ती आप से कुछ नाराजगी व्यक्त करेंगे क्योंकि काम की व्यस्तता के कारण आप परिवार को समय नहीं दे पा रहे हैं इसलिए उनके लिए भी कुछ समय आप अवश्य निकालें विवाहित संबंदों में कुछ समय से चल रहें तनाव को साथ बैठ कर सुल जाने में सफलता मिलेगी और घर का वातावरन पुन्हें कमी आने से तनाव रह सकता है परन्तु आपकी पेमेंट आने से आर्थिक इस्तिती मजबूत रहेगी इसलिए फिकर करने की आवश्यक्ता नहीं हैं किसी उच्छ अधिकारी का शयोग आपके कारों में मन मुताविक सफलता प्रदान करेगा साथ ही कोई बड़ा ओर भी मिलन अकेले ना लें बलकी टीम वर्क बना कर काम करें इससे वेवस्ता उत्तम बनी रहेगी आर्थिक मामलों पर किसी पर अधिक भरोसा ना करें और नाहीं किसी प्रकार का समझोता करें दोस्तों वेवसाय छेत्र में आपको अपनी महनत के अनुरूप बहतर पढ़िणाम हासिल होंगे आज आपके भाग्य का आपको अधिक शयोग प्राप्त होगा नोकरी पेशा व्यक्ति किशी सरकारी मामलों में फस सकते हैं सावधान रहें वेवसाय के परिस्तितियां आज अनुकूल बनी रहेंगी अपना पूरा ध्यान बिजनिस पर केंदरित करें किसी बड़े अनुबंद के मिलने की आज संभव ना है वेवसायक गतिविदियों संबंदित योजनाएं किसी भी बहारी व्यक्ति से आप शेयर ना करें कोई इसका अनुचित उप्योग कर सकता है और ओर्डर संबंदित सभी कारों में पक्के बिलका आप उप्योग करें दोस्तों नोक संबंदित आज आपको बहुती अच्छी खुसकबरी आवस से प्राप्त होंगी जिससे आपको काफी खुसी का अनुबब होगा दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्थ कैसा रहने वाला है दोस्तों गैस और ऐसे डिटी से आज परिशानी रहेगी खान पान में स स्वास्थ को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें स्वास्त रहें दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशे शुपाय क्या है दोस्तों आज आप इशनान आदी से निर्वत रहोने के बाद एक नारियल लें या दोस्तों इसके ब श्रोत का पाठ करें या दोस्तों ऐसा करने से भगवान श्री ॒नेशिजी जी बहुत जल्द प्रसन होकर आपके समस्त कश्टों को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परिशाणे हैं समस्त प्रेशनियों कांत करेंगे और आपको जल्द ही सुब फुलो की प्राप्ति होंगी और आपके समस्त कार्रे बहुत यासनी से बनते चले जाएंगे दोस्तो भगवान श्री गनेश जीक का अशिरबाद आपको प्राप्त हो सचे दिल से कमेंट्स बोक्स में जैश श्री गनेश अवस्च लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद